हेलो, इस वीडियो में हम insert tab के इल्यूस्ट्रेशन ग्रुप में shapes के बारे में जानेंगे कि shapes को इंसर्ट कैसे किया जाता है। तो shapes के यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सी यहाँ पे shapes आ जाएंगी, जैसे लाइंस की हैं, ये लाइंस की दी गई हैं, रेक्टेंगल्स की हैं, बेसिक शेप है, ब्लॉक एरोज है, इक्वेशन shapes है, फ्लो चार्ट है, स्टार एंड बैनर्स है, कॉलआउट्स की हैं। तो इनको हम यहाँ पे करेंगे। तो सबसे पहले है यहाँ पे लाइन शेपिंग। तो ये सभी ये जो भी हमें चाहिए यहाँ पे लाइन शेप, उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। सपोज करो हमें ये पहले लाइन लेंगे, तो ये लाइन ली, लाइन लेने के बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो ये फॉर्मेट टैब यहाँ पे बन के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे लाइनें ये लगी हुई हैं। यहाँ पे हम तो यहाँ पे अलग-अलग थीम स्टाइल आ जाएंगे। यहाँ पे कोई भी हमने यहाँ पे एक थीम स्टाइल यहाँ पे सेलेक्ट करना है। ये हमने लिया, लेने के बाद ये यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ये जो लाइन है, इस लाइन को हम जैसे भी उठाना चाहते हैं, जैसे यहाँ से रख के यहाँ पे ले जानी है या यहाँ से उठा के यहाँ पे ले जानी है, तो कैसे भी हम इस लाइन को कहीं भी ले जा सकते हैं। अगर हम इसको घुमाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको घुमा भी सकते हैं। ये देखो, जैसे हम इसको माउस को ड्रैग करके आगे ले जाएंगे ये लाइन बढ़ती जाएंगी, पीछे ले आएंगे ये लाइन यहाँ से कम होती जाएगी। इसी प्रकार दूसरे किनारे से हम इसको जहाँ मर्जी इसको घुमा सकते हैं। इसके बाद इसको यहाँ पे डिलीट करते हैं, यहाँ पे डिलीट पे क्लिक किया, ये डिलीट हो जाएगी। इसके बाद आगे करेंगे हम insert tab में शेप में जाएंगे। अगला जो है यहाँ पे रेक्टेंगल्स, तो ये यहाँ पे रेक्टेंगल्स बनी हुई है। किसी भी रेक्टेंगल्स को हम यहाँ पे लेंगे, जैसे ये फर्स्ट वाली इसको लिया और इसको यहाँ पे बना दिया, ये ये रेक्टेंगल यहाँ पे बन जाएगी। बनने के बाद अगर इसका साइज़ हम कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये देखो डबल एरो यहाँ पे बनाएंगे और पीछे ड्रैग करेंगे माउस से, ये बड़ी होती जाएगी। इसके बाद यह नीचे इसको बड़ा करना है तो ये नीचे से ही इसको बड़ा करेंगे, यहाँ से करना है तो यहाँ से करेंगे। इसके बाद अगर इस रेक्टेंगल को रोटेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और माउस से लेफ्ट बटन से इसको रोटेट करेंगे। ये देखो रोटेट हो रही है। जैसे ही हम इसको छोड़ेंगे वैसे ही ये बन के आ जाएगी। तो हम इसको यहाँ पे ऐसे छोड़ेंगे तो ये देखो ऐसे बन जाएगी। फिर हमने इसको सीधी करना है तो हम यहाँ पे इसको फिर रोटेट करेंगे। ये देखो रोटेट हो जाएगी ये।
तो ये हो गया। इसके बाद अगर इस शेप को एडिट करना चाहते हैं, इसकी जगह रेक्टेंगल की जगह और चाहिए तो यहाँ पे हम जाएंगे चेंज शेप, यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद ये देखो रेक्टेंगल की और भी शेपें हैं यहाँ पे, जैसे ये सेकंड वाली चाहिए बन के आ जाएगी। ये शेप आने के बाद अगर हम इस शेप के बीच में कुछ लिखना चाहते हैं तो लिखने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करेंगे। ये टेक्स्ट बॉक्स है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कहाँ पे हमने लिखना है यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो कर्सर यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद अब क्या है, जो भी हम यहाँ पे लिखना चाहते हैं वो यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने लिखा चैनल का नाम, ये लिखा। लिखने के बाद अगर इसका साइज़ ज़्यादा करना है तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद होम टैब पे जाएंगे और यहाँ से इसका साइज़ ज़्यादा कर देंगे। ये साइज़ रखा। अगर हम इसको सेंटर में करना चाहते हैं तो फिर इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसको सेंटर में कर देंगे। ये देखो सेंटर में आ गई ये। तो इस प्रकार इसको हम टेक्स्ट को लिख सकते हैं। इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद फॉर्मेट टैब ये ऑटोमेटिक ही यहाँ पे बन जाता है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आगे है स्टाइल कि किस स्टाइल में चाहिए। ये देखो एक ये स्टाइल है, एक ये है, एक ये है। जो भी स्टाइल हमें चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे, वही स्टाइल आ जाएगा। तो ये देखो और भी स्टाइल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये बहुत से स्टाइल हैं यहाँ पे। जैसे हमें इस स्टाइल में चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे इसको ये साइड में कर लेते हैं, यहाँ पे साइड में कर लिया। इसके बाद आ गया शेप फिल। शेप फिल पे जाएंगे, यहाँ पे बहुत से कलर आ जाएंगे, किस कलर में हमने फिल करना है। यहाँ पे ये देखो स्टैंडर्ड कलर है, इसमें करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर हमें इस कलर में चाहिए लाइट ग्रीन तो यहाँ पे क्लिक किया, ये लाइट ग्रीन यहाँ पे कलर आ जाएगा। इसके बाद शेप आउटलाइन, अगर ये आउटलाइन ये जो बार है इसकी आउटलाइन हम चेंज करना चाहते हैं किसी और कलर में, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे शेप आउटलाइन। इसके बाद कौन सा यहाँ पे कलर चाहिए तो यहाँ पे चूज़ करेंगे। जैसे ये रेड में चाहिए तो रेड यहाँ पे रखेंगे, ये रेड किया तो ये देखो रेड में आ जाएगी ये शेप आउटलाइन। इसके बाद आगे है शेप इफेक्ट्स, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत से इफेक्ट्स यहाँ पे आ जाएंगे। प्रीसेट यहाँ पे दिया गया है, प्रीसेट में फर्स्ट वाला ये है, ये चेंज हो रही है, ये सेकंड में ये चेंज हो जाएगी, थर्ड में ये चेंज हो जाएगी। तो जो भी हमें यहाँ पे अच्छा लगेगा उसके ऊपर क्लिक करेंगे, वही स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। सपोज करो हमें इसमें चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये इसमें चेंज हो जाएगी। इसके बाद है शेप इफेक्ट में जाएंगे। शेप इफेक्ट में जाने के बाद आगे है यहाँ पे शेडो, तो यहाँ पे शेडो जो भी यहाँ पे शेडो देना चाहते हैं वहाँ पे क्लिक करेंगे, वो शेडो यहाँ पे आ जाएगी। जैसे यहाँ पे क्लिक किया, ये शेडो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी। इसके बाद फिर यहाँ पे शेप इफेक्ट पे जाएंगे। इसके बाद आ गया है रिफ्लेक्शन।
तो यहाँ पे रिफ्लेक्शन अगर हम इसके लिए सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये देखो रिफ्लेक्शन आ रही है, इसके बाद ये आ रही है, इसके बाद ये आ रही है। ये रिफ्लेक्शन चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे रिफ्लेक्शन इसकी बन के आ जाएगी। इसके बाद इस रिफ्लेक्शन को यहाँ से हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद शेप इफेक्ट यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे रिफ्लेक्शन और इसके बाद यहाँ पे नन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से रिफ्लेक्शन हट जाएगी। इसके बाद फिर यहाँ पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे शेप इफेक्ट पे गए, इसके बाद आ गया ग्लो। अगर इसको ग्लो में करना चाहते हैं, जैसे सपोज करो ये इस ग्लो में चाहिए तो इस ग्लो में इसको रखा। रखने के बाद आगे फिर यहाँ पे जाएंगे शेप इफेक्ट में। शेप इफेक्ट में जाने के बाद इसके बाद है सॉफ्ट एजिस। अगर यहाँ पे सॉफ्ट एजिस में चाहिए तो हम किसी के ऊपर क्लिक करेंगे, वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद आ गया वीबल, ये वीबल में है, जो भी यहाँ पे चाहिए उस पर क्लिक करेंगे वो उस स्टाइल में आ जाएगा। सपोज़ करो हमें इसमें चाहिए तो हमने इसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे ये अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद आगे है शेप इफेक्ट में थ्री डी रोटेशन। अगर हम इसको रोटेशन में करना चाहते हैं तो यहाँ पे ये देखो बहुत से यहाँ पे स्टाइल हैं, जो भी स्टाइल हम यहाँ पे लेंगे उसी स्टाइल में ये बन के आ जाएगा। सपोज़ करो हमने इस रोटेशन में रखना है तो यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो ये जितनी भी यहाँ पे शेप है ये इस रोटेशन में आ जाएगी। अगर इस थ्री डी रोटेशन को हम नॉर्मल में लाना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, यहाँ पे शेप इफेक्ट पे जाएंगे, थ्री डी रोटेशन यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नन पे क्लिक करेंगे। तो नन पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ से थ्री डी रोटेशन यहाँ से हट जाएगी। इसके बाद आगे हमें इसको करेंगे अरेंज ग्रुप और साइज़ ग्रुप। वर्ड आर्ट को हम बाद में करेंगे अगली वीडियो में। अरेंज ग्रुप इसको करेंगे तो यहाँ पे ब्रिंग फॉरवर्ड यहाँ पे बंद पड़ा हुआ है, सेंड बैकवर्ड ये भी बंद पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे पहले हम यहाँ पे दो शेपें और लेंगे, तो इसको पहले यहाँ से शेप लेंगे एक और, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद शेप पे जाएंगे। शेप पे जाने के बाद यहाँ पे एक शेप हमने ये ली, लेने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये शेप यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद इसको इस कलर में कर देंगे। इसके बाद एक शेप यहाँ पे और इंसर्ट करेंगे। यहाँ पे insert tab पे जाएंगे, शेप में जाएंगे। शेप में जाने के बाद यहाँ पे एक और शेप इंसर्ट करेंगे, जैसे ये शेप ली और यहाँ पे इसको इंसर्ट कर दिया। तो ये शेपें हमने यहाँ पे ली। लेने के बाद आप क्या करेंगे, ये देखो यहाँ पे ब्रिंग फॉरवर्ड ये यहाँ पे ओपन हो गया और सेंड बैकवर्ड ये भी यहाँ पे ओपन हो गया।
अब क्या करना है, जैसे हम ये दो शेपें इसके ऊपर रखते हैं, ये ये यहाँ पे ले आए, इसको यहाँ पे ले आए। अब क्या करना है, हम चाहते हैं कि ये जो शेप है ये शेप इसके पीछे चली जाए, तो हम ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेंड, यहाँ पे सेंड पे जाएंगे, बैकवर्ड, सेंड बैकवर्ड, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये शेप इसके पीछे चली जाएगी। अगर हम इस शेप को इसके पीछे रखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेंड बैकवर्ड, यहाँ पे क्लिक किया तो ये शेप भी इसके पीछे चली जाएगी। अगर ये शेप आगे लानी है इसके आगे तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ब्रिंग फॉरवर्ड, यहाँ पे क्लिक किया तो ये शेप यहाँ पे आगे आ जाएगी। इसके बाद ये शेप आगे ले आनी है तो इसको क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे ब्रिंग फॉरवर्ड, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये शेप भी आगे आ जाएगी। अब ये जो पीछे वाली शेप है इसको आगे लाना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेंटर वाली में क्लिक करेंगे और इसके बाद ब्रिंग फॉरवर्ड, ये देखो इसके आगे आ गई। इसके बाद फिर इसके आगे लानी है तो फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ब्रिंग फॉरवर्ड, ये देखो इसके आगे आ गई। तो इस प्रकार हम शेप को आगे करना चाहें तो आगे कर सकते हैं या पीछे करना चाहें तो पीछे कर सकते हैं। इसके बाद इसको अलग करते हैं, ये जैसे ये रखी, इसके बाद ये यहाँ पे रखी, ये यहाँ पे इसको ले आएंगे और इसको यहाँ पे ले आएंगे। इसके बाद आगे है सिलेक्शन पेन, तो सिलेक्शन पेन को यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सिलेक्शन पेन यहाँ पे आ जाएगी। अगर हम ये हमारे पास तीन शेपें हैं, इनको हम हाइड करना चाहते हैं एक एक करके, तो कैसे करेंगे, ये देखो जैसे ये शेप हमने हाइड करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये शेप यहाँ से हाइड हो जाएगी। अब ये शेप हाइड करनी है तो ये जो शेप है यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये शेप यहाँ से हाइड हो जाएगी। इसके बाद ये शेप भी हाइड करनी है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये शेप भी हाइड हो जाएगी। अगर एक एक करके ये शेप लानी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो जैसे अभी की हाइड उसको लाना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये आ गई। उसके बाद अगली तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये आ जाएगी। इसके बाद अगली तो ये आ जाएगी। अगर सभी shapes को एक साथ हाइड करना है तो हम यहाँ पे हाइड आल पे क्लिक करेंगे, ये सभी एक साथ हाइड हो जाएंगी। अगर सभी एक साथ शो करनी है तो यहाँ पे शो आल पे क्लिक करेंगे, ये सभी एक साथ आ जाएंगी। इसके बाद फिर हम ये सिलेक्शन पेन इसको यहाँ से बंद कर देंगे।
बंद करने के बाद फिर यहाँ पे शेप पे क्लिक करेंगे। शेप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फॉर्मेट टैब पे क्लिक करेंगे। आगे यहाँ पे है अलाइन, तो अलाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अलाइन ये सारी यहाँ पे बंद पड़ी हुई है। तो इसको एक्टिवेट करने के लिए हम क्या करेंगे, ये तीनों को सिलेक्ट करेंगे। तो तीनों को सिलेक्ट कैसे किया जाता है, इसके लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल की प्रेस करके रखेंगे और शेप के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे इसके ऊपर क्लिक किया, इसके बाद इसके ऊपर क्लिक किया, ये भी सिलेक्ट हो गई। इसके बाद इसके ऊपर क्लिक किया, ये भी सिलेक्ट हो गई। सिलेक्ट होने के बाद फिर हम यहाँ पे अलाइन पे जाएंगे तो ये देखो यहाँ पे ये सभी ओपन हो जाएंगे। अगर हम ये दो शेपें इनको हम लेफ़्ट साइड यहाँ पे लाना चाहते हैं तो ये कैसे लाएंगे, ये करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे अलाइन लेफ़्ट क्लिक करेंगे तो ये देखो ये दो शेपें थी ये लेफ़्ट साइड आ जाएंगी। इसके बाद अंडू करेंगे, ये कंट्रोल जेड अंडू किया। अंडू करने के बाद अगर ये दो शेपें हैं इनको यहाँ पे राइट साइड लाना है तो हम फिर यहाँ पे अलाइन पे जाएंगे और अलाइन राइट क्लिक करेंगे, ये देखो राइट साइड आ जाएंगी। फिर हमने अंडू किया, कंट्रोल जेड प्रेस किया कीबोर्ड से, ये अंडू हो जाएंगी। इसके बाद अगर सेंटर में रखना चाहते हैं ये भी शेप और ये भी शेप यहाँ पे सेंटर में रखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे जाएंगे अलाइन पे, इनको सेलेक्ट ही रहने देंगे तीनों शेपों को। इसके बाद अलाइन, अलाइन के बाद अलाइन सेंटर, ये देखो सेंटर में आ जाएंगी ये। इसके बाद फिर इसको अंडू किया, अंडू करने के बाद फिर हम यहाँ पे अलाइन पे जाएंगे और इसको अलाइन टॉप करना है तो ये देखो टॉप में हो जाएंगी, ये टॉप अलाइनमेंट में हो जाएंगी, ये देखो। अगर बॉटम अलाइनमेंट में करना है तो यहाँ पे अलाइन बॉटम पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये बॉटम में आ जाएंगी, बॉटम की अलाइनमेंट ये सेम यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद अलाइन मिडल करना है तो यहाँ पे अलाइन मिडल पे क्लिक करेंगे, अलाइन मिडल में आ जाएंगी, ये देखो ये भी मिडल में है, ये भी, ये भी। इसके बाद आगे अलाइन तो हॉरिजेंटली डिस्ट्रीब्यूट करना है तो यहाँ पे हॉरिजेंटली पे क्लिक करेंगे, ये देखो हॉरिजेंटली यहाँ पे आ जाएगी, हॉरिजेंटली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी। अगर वर्टिकली करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट वर्टिकली, यहाँ पे क्लिक किया, ये वर्टिकली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी। इसके बाद यहाँ पे आगे ग्रुप यहाँ पे बंद पड़ा हुआ है। ग्रुप से क्या होता है, जैसे ये शेप है इसको अगर टॉप में ले जाएंगे तो ये अकेली टॉप में जा रही है, बॉटम में लाएंगे तो ये अकेली बॉटम में आ रही है, राइट साइड आ रही है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये तीनों शेपें एक साथ टॉप में, बॉटम में, लेफ़्ट साइड या राइट साइड आए तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए हमें ग्रुप में करना पड़ेगा इनको।
तो ग्रुप में कैसे होंगी, यहाँ पे ग्रुप बंद पड़ा हुआ है, तो इसको यहाँ पे ओपन करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको ओपन करने के लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल की प्रेस करेंगे और इन तीनों shapes को हम सेलेक्ट करेंगे। ये इसको सेलेक्ट किया, इसके बाद इसको सेलेक्ट किया, इसके बाद इसको सेलेक्ट किया। ये तीनों शेपें यहाँ पे सेलेक्ट हो गई हैं। सेलेक्ट होने के बाद ये देखो ग्रुप यहाँ पे ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ग्रुप पे क्लिक करेंगे तो ये जो है तीनों शेपें एक ग्रुप में हो गई हैं। अब हम एक शेप को उठाएंगे तो ये तीनों शेपें एक साथ जाएंगी, मूव करेंगी। ये देखो टॉप में मूव करना है तो ये टॉप में जा रही हैं तीनों एक साथ, बॉटम में लाएंगे तो बॉटम में एक साथ आ रही हैं, लेफ्ट साइड करनी है तो लेफ्ट साइड जा रही हैं, राइट साइड करनी है तो राइट साइड जा रही हैं। तो इस प्रकार हम इनको टॉप, बॉटम या मिडल में करना है तो मिडल में कर सकते हैं। अगर हम इनको अनग्रुप करना चाहते हैं अब कि ये एक एक शेप ऊपर नीचे जाए तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए फिर हम यहाँ पे ग्रुप में जाएंगे। ग्रुप में जाने के बाद अनग्रुप पे क्लिक करेंगे। ये यहाँ से अनग्रुप हो गई है, लेकिन अभी भी शेपें ये ग्रुप में है, क्योंकि हम अगर बाहर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये शेपें अनग्रुप हो जाएंगी। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, अब ये शेपें अनग्रुप हो गई हैं। अब हम इनको ऊपर नीचे एक एक करके ले जा सकते हैं। तो ये ग्रुप का यहाँ पे हो गया। इसके बाद रोटेट, अगर सपोज करो ये जो शेप है इसको रोटेट करना है तो यहाँ हम यहाँ पे जाएंगे रोटेट पे। रोटेट कैसे करना है इसको, रोटेट 90 डिग्री, यहाँ पे राइट 90 डिग्री यहाँ पे किया तो ये देखो राइट 90 डिग्री हो जाएगी। इसके बाद लेफ्ट 90 डिग्री, ये लेफ्ट 90 डिग्री हो जाएगी। इसके बाद फ्लिप वर्टिकल, ये फ्लिप वर्टिकल हो जाएगी। हॉरिजॉन्टल करना है तो फ्लिप हॉरिजॉन्टल हो जाएगी। यहाँ पे हम इसको फ्लिप वर्टिकल रखते हैं। इसके बाद अगर इस शेप की हम हाइट बढ़ाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे जाएंगे, हाइट पे जाएंगे, यहाँ से इसको हाइट बढ़ा सकते हैं। कम करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये कम होती जाएगी। विड्थ इसकी ज़्यादा करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये विड्थ ज़्यादा हो रही है। कम करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये कम होती जाएगी। इसके बाद अगर ये तीन शेपें हैं, इनको हम उठा के जैसे ये शेप यहाँ पे ले आए, ये शेप यहाँ पे रखी, ये शेप हमने यहाँ पे रखी, ये शेप यहाँ पे रखी। अगर हम इन तीनों shapes को लाइन कनेक्टर से इसको जोड़ना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे, इसको insert tab पे जाएंगे, इसके बाद शेप पे जाएंगे, कनेक्टर डबल एरो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको ये मिला देंगे। ये देखो ये कनेक्टर, अगर इस लाइन को थोड़ा और मोटाई में करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको मोटाई में करेंगे, जैसे ये हमने यहाँ पे क्लिक किया, ये मोटाई में आ जाएगी। अगर इसको भी हम कनेक्ट करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, फिर यहाँ पे जाएंगे insert tab पे, शेप पे जाएंगे और शेप पे जाने के बाद यहाँ पे कनेक्टर डबल एरो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको ले जाएंगे और यहाँ पे इसको छोड़ देंगे। ये देखो ये छोड़ दी तो ये बन जाएगी। ये बनने के बाद ये लाइन भी हमने मोटाई में करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद किस कलर में करनी है, जैसे ये कलर ले लिया तो ये देखो इस कलर में आ जाएगी। इसके बाद फिर हम यहाँ पे नई शीट लेंगे, ये नई शीट आ गई। इसके बाद फिर हम यहाँ पे insert tab पे जाएंगे, शेप पे जाएंगे। शेप पे जाने के बाद आ गया है बेसिक शेप। ये देखो बेसिक शेप यहाँ पे कोई भी ले लेंगे, जैसे ये ली, लेने के बाद यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये बेसिक शेप यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद अगर इसको ऊपर करना है तो ये ऊपर हो जाएगा, नीचे करना है तो ये नीचे कर सकते हैं। तो ये बेसिक शेप है। इसके बाद इसको डिलीट करते हैं। यहाँ पे डिलीट करने के बाद आगे फिर यहाँ पे insert tab पे जाएंगे, शेप पे जाएंगे। शेप पे जाने के बाद आगे है ब्लॉक एरोज़। अगर एरो इंसर्ट करना चाहते हैं तो ये देखो एरोज़ यहाँ पे बने हुए हैं। जैसे ये एरो हमने यहाँ पे इंसर्ट करना है, ये एरो आ जाएगा। अगर इसको एडिट करना चाहते हैं तो एडिट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये देखो ये जो येलो डॉट बना हुआ है यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो चेंज हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे इस येलो डॉट पे क्लिक करेंगे, ये चेंज हो रहा है। कैसे बनाना है, यहाँ पे जैसे छोटा ये इस शेप में बन जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये चेंज हो रहा है। तो जैसे मर्जी यहाँ पे हम इसको बना सकते हैं। इसके बाद इसको डिलीट किया, डिलीट करने के बाद फिर यहाँ पे insert tab पे गए, फिर यहाँ पे शेप पे गए। शेप पे जाने के बाद आगे है इक्वेशन शेप। इक्वेशन शेप में क्या है, जैसे यहाँ पे ये जो क्रॉस है, यहाँ पे क्रॉस हम यहाँ पे शेप बनाएंगे, इसको भी हम एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे येलो डॉट पे यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो चेंज हो रही है। जैसे भी चाहिए, जैसे ऐसे करना है तो इस शेप में आ जाएगा। यहाँ पे इसको छोटा तो इसमें बन के आ जाएगा। इसके बाद इसको डिलीट किया। इसके बाद फिर यहाँ पे insert tab पे जाएंगे और फिर यहाँ पे शेप पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आगे है फ्लो चार्ट। यहाँ पे फ्लो चार्ट अगर हम यहाँ पे सिंबल शो करना चाहते हैं तो यहाँ पे फ्लो चार्ट यहाँ पे दिया गया है। जैसे यहाँ पे डिसीजन चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये डिसीजन सिंबल यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद इसको अगर रोटेट करना है तो रोटेट कर सकते हैं, जैसे भी रखना चाहते हैं इसको रख सकते हैं। इसके बाद इसको भी यहाँ से डिलीट किया। डिलीट करने के बाद फिर यहाँ पे insert tab पे जाएंगे, फिर शेप पे जाएंगे। फिर शेप पे जाने के बाद यहाँ पे स्टार एंड बैनर्स, अगर हमें स्टार एंड बैनर्स यहाँ से चाहिए तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जैसे मैंने क्लिक किया, कोई भी ये स्टाइल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, ये स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा।
अब अगर यहाँ पे हमने कुछ लिखना है, यहाँ पे क्लिक किया तो हम यहाँ पे कुछ लिख सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे टेक्स्ट बॉक्स और इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसे शेप वन हमने यहाँ पे लिखा, अगर हम इसका साइज़ बढ़ाना चाहते हैं तो इसको सिलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद होम टैब पे जाएंगे, यहाँ पे इसका साइज़ बढ़ा देंगे। ये देखो 48 साइज़ यहाँ पे रखा, इसको सेंटर में करेंगे, यहाँ पे इसको सेंटर में कर दिया तो ये देखो सेंटर में लिखा हुआ आ गया ये। तो इस तरह से हम इस शेप को यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद फिर हम इस शेप को डिलीट करेंगे, यहाँ से डिलीट की। फिर हम यहाँ पे insert tab पे जाएंगे। insert tab पे जाने के बाद shapes पे क्लिक करेंगे और इसके बाद करेंगे, इसके बाद है कॉलआउट्स। तो कॉलआउट्स को समझने के लिए यहाँ पे हम दो पिक्चर्स इंसर्ट करेंगे। तो पिक्चर को इंसर्ट करने के लिए हम यहाँ पे insert tab पे जाएंगे, पिक्चर पे जाएंगे, दिस पीसी पे जाएंगे और इसके बाद ये एक पिक्चर हमने ये इंसर्ट कर दी, ये पिक्चर यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद insert tab पे गए, insert tab पे जाने के बाद पिक्चर पे गए, दिस डिवाइस पे क्लिक करने के बाद और पिक्चर यहाँ पे चाहिए, जैसे ये चाहिए, इसको इंसर्ट कर दिया, ये पिक्चर यहाँ पे आ जाएगी। ये दो पिक्चर यहाँ पे आ जाएंगी। आने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे कॉलआउट्स बनाएंगे। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पे insert tab पे जाएंगे, shapes पे जाएंगे। shapes पे जाने के बाद यहाँ पे हम कॉलआउट्स लगाएंगे। जैसे फर्स्ट के लिए ये कॉलआउट्स लिया, ये कॉलआउट्स यहाँ पे आ गया। इसके लिए हम यहाँ पे कॉलआउट्स लगाएंगे। तो फिर हम यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, शेप पे जाएंगे। शेप पे जाने के बाद इसके लिए ये कॉलआउट्स यहाँ पे हमने बना दिया। बनाने के बाद अगर हम ये शो करना चाहते हैं कि ये क्या बोल रहा है, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे इस शेप पे, यहाँ पे येलो डॉट पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ पे ले आएंगे। तो यहाँ पे लाने के बाद ये कुछ बोल रहा है, जैसे कुछ या हम यहाँ पे लिखना चाहते हैं तो लिखने के लिए यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जैसे लिखा हेलो, ये जो पिक्चर है ये भी कुछ बोल रही है, तो इसको कैसे शो करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे येलो डॉट बन जाएगा, इसको यहाँ पे ले आएंगे। ये देखो यहाँ पे ले आए, यहाँ पे इसको छोड़ा, छोड़ने के बाद यहाँ पे लिखना है कुछ, तो यहाँ पे क्लिक किया, टेक्स्ट बॉक्स पे गए और यहाँ भी लिखेंगे हेलो, हेलो लिखा। लिखने के बाद ये देखो ये जो है दो कॉलआउट्स बन गए हैं कि ये भी कुछ बोल रहा है, ये भी कुछ बोल रहा है। तो इस प्रकार हम यहाँ पे कॉलआउट्स का यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने shapes के बारे में जाना कि shapes को इंसर्ट कैसे किया जाता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।